हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से हो गए। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। आज के वीडियो में आपका ही बहुत बार पूछा गया सवाल ले रहा हूं मैं। आप में से बहुत सारे लोग ये सवाल कमेंट्स में पूछते हो, इंस्टा पर मेरे पास काफ़ी सारे डीएम आ जाते हैं कि हमें AC चलाना है तो जो बिजली का मीटर लगा हुआ है उसके ऊपर कितना लोड सैंक्शन कराएं, क्योंकि जो घरेलू मीटर होते हैं उनके ऊपर एक किलोवाट, दो किलोवाट, तीन किलोवाट जनरली इतना ही लोड सैंक्शन कराते हैं लोग लोड के हिसाब से। तो फिर भी ज़्यादातर अगर आप देखेंगे तो एक किलोवाट का लोड ही आपको मिलेगा। ये सब चीज़ें आपको आपके बिजली के बिल के ऊपर लिखी हुई मिलेंगी। तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी लोग ये चीज़ पूछते हैं कि AC चलाने के लिए, क्योंकि AC एक ऐसी चीज़ है जो काफ़ी ज़्यादा वोल्टेज लेता है, लोड लेता है, तो उसको चलाने के लिए हमें कितना लोड सैंक्शन करवाना चाहिए ताकि हमारे ऊपर पेनल्टी ना लगे। तो इसी बात का जवाब बहुत ही सरल शब्दों में आपको देने की कोशिश करूंगा ताकि आपको तरीके से सारी चीज़ें समझ आ जाएं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर बहुत ही यूज़फुल वीडियोस आते रहते हैं जो आपकी नॉलेज बढ़ाते रहते हैं। So please subscribe the channel and press the bell icon. घरेलू मीटर के ऊपर sanction load one kilowatt, two kilowatt, three kilowatt या फिर फाइव किलोवाट इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। सपोज आपके घर के जो मीटर है उसके ऊपर आपका sanction load एक किलोवाट का है, तो उसका मतलब ये होता है कि हज़ार वॉट, एक किलोवाट का मतलब होता है एक हज़ार वॉट. इसी तरह से दो किलोवाट का मतलब होता है दो हज़ार वॉट, और इसी तरह से तीन, चार, पाँच हज़ार इसी तरह से चलता है। तो बेसिकली वो चीज़ ये इंडिकेट करती है, अगर आपके यहाँ पर एक किलोवाट का लोड है तो उससे बिजली बोर्ड को ये पता चलता है कि इनके घर के अंदर जितने भी उपकरण हैं वो सब मिलकर एक किलोवाट के अंदर अंदर ही लोड मीटर के ऊपर डालते हैं। अगर ऐसा होता है कभी कि आप ज़्यादा लोड डाल दें मीटर के ऊपर, क्योंकि कई बार है कि हमारे घर में कोई फंक्शन है या फिर हम कोई ज़्यादा उपकरण किसी टाइम चला रहे हैं, तो एक किलोवाट के मीटर के ऊपर मान लो हमने तीन किलोवाट का लोड डाल दिया, तो ऐसा नहीं है कि वो चलेंगी नहीं चीज़ें, उपकरण चलेंगे ही नहीं, उपकरण चलेंगे, वेल परफॉर्म करेंगे, लेकिन आपकी जो केबल्स हैं या वायर्स हैं वो इतनी कैपेबल होनी चाहिए कि वो इतना लोड झेल लें, मीटर को कोई नुकसान नहीं होगा। तो यहाँ पर दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि अगर आप once in a while load ज़्यादा कभी डाल दिया मीटर के ऊपर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिजली बोर्ड भी इस चीज़ को समझता है और उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लेता है, क्योंकि ऐसा होता रहता है, किसी के घर में कोई फंक्शन है या कोई भी मतलब आ, हो सकती है ऐसी मतलब सिचुएशन। लेकिन अगर दोस्तों लोड जो इंक्रीज हुआ हुआ लोड है वो बार बार मीटर के ऊपर इंडिकेट होता रहता है, क्योंकि आजकल जो Electricity मीटर्स है ना वो बहुत ही स्मार्ट वाले लगा दिए गए हैं, डिजिटल वाले। पहला ज़माना गया जब वो बिजली वाले मीटर हुआ करते थे, जो चक्री घूमती थी, उनके अंदर ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी कि वो ये पता लगा पाए कि इस घर में मतलब उस मीटर के ऊपर कितना लोड डाला जा रहा है पर्टिकुलर टाइम के ऊपर, या मैक्सिमम लोड उसके ऊपर कितना डाला जा रहा है पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर। लेकिन अब जो मीटर लगे हुए हैं उनके अंदर काफ़ी तरह की अलग अलग रीडिंग स्टोर हो जाती हैं और उन्हीं में से एक रीडिंग होती है MDI, maximum demand indicator. उससे उस मीटर को ये पता लगता है या उसके अंदर ऐसी रीडिंग स्टोर हो जाती हैं, जब मान लो एक बिलिंग साइकिल होता है, उस बिलिंग साइकिल के अंदर कभी भी आपका लोड जो भी मैक्सिमम पे रहेगा, बेशक वो sanction load के अंडर ही क्यों ना हो या फिर उससे अबव क्यों ना हो, जो भी लोड आपने पर्टिकुलर किसी भी दिन अगर दे दिया उस पर वो मैक्सिमम होगा, उसको वो स्टोर कर लेगा। और ऐसा अगर एक या दो बार हुआ है तो बिजली बोर्ड की तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया जाता है जनरली। लेकिन अगर एमडीआई में रीडिंग्स जो हैं sanction load से ऊपर चली जाती हैं और बार-बार उसमें वो चीज़ स्टोर होती है, तो फिर आपके ऊपर बिजली बोर्ड वाले एक्शन ले सकते हैं, आपको फाइन किया जा सकता है, पेनल्टी लगाया जा सकता है और दोस्तों आपका sanction load भी बढ़ा दिया जाएगा और उसके ऊपर फिर आपसे फाइन लिया जाएगा। तो ऐसा ही होता है। और इन फाइन से, पेनल्टीज से बचने के लिए आपको फिर आपके लोड को कैलकुलेट करना चाहिए और उसके हिसाब से लोड को sanction करवाना चाहिए बिजली बोर्ड के द्वारा। तो यहाँ पर दोस्तों ये तो हुई कुछ ओवरव्यू मैंने आपको दिया कि ये होता क्या है सिस्टम। अब मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा जो सवाल है कि एक AC चलाने के लिए हमें कितना लोड sanction कराना चाहिए। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। एक मान लो कोई डेढ़ टन का हमने AC लगवाया है और एक डेढ़ टन का AC जनरली 1200 से 1800 वॉट के बीच में बिजली कंज्यूम करता है और डिपेंड करता है वो इन्वर्टर AC है, नॉन इन्वर्टर AC है। हाँ, कोई बहुत ही ज़्यादा हाईली पावर एफिशिएंट AC होगा तो हो सकता है कि वो 1000 what consume करें या उससे भी कम कर ले, लेकिन जनरली 1200 से 1800 वॉट के बीच में ही पावर कंजम्पशन रहता है डेढ़ टन के AC का, स्प्लिट AC की अगर बात करें तो। अब यहाँ पर इसका एक एवरेज पकड़ लेते हैं, ये सिर्फ एग्जाम्पल के लिए है, आपको समझाने के लिए। तो यहाँ पर मैं एक एवरेज के लिए मान लेता हूँ कि 1500 वॉट का हमारा लोड है उस AC का, मान लीजिए। तो यहाँ पर आप अब खुद ही समझिए कि आपने sanction load एक किलोवाट का लिया हुआ है और आप एक AC ले आए हैं और वो 1500 वॉट की बिजली खाता है या लोड देता है मीटर के ऊपर, तो यहाँ पर 500 वॉट ज़्यादा लोड दे रहे हैं आप मीटर के ऊपर, और ये चीज़ एमडीआई में रिकॉर्ड होती चली जाएगी, क्योंकि AC को आप एक बार नहीं चलाएंगे, उसको तो आप बार बार चलाएंगे ना, तो वो फिर आपको रिकॉर्ड हो जाएगा और बिजली बोर्ड को इस चीज़ का पता लगेगा और वो उसके बाद एक्शन लेगा, आपको पेनल्टी कर सकता है, फाइन कर सकता है या फिर आपका लोड भी बढ़ा सकता है और उसके ऊपर फाइन भी ले सकता है। तो यहाँ पर आपको फिर दो किलो वाट का लोड रखना चाहिए। अब दो किलो वाट का इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 1500 वाट का तो मान लो AC ही हो गया, लेकिन AC जब आप चलाएंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ AC ही चलाएंगे, उसके साथ आपके घर में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो बिजली से चलती हैं, उनको भी तो चलाएंगे ना, बंद थोड़ी कर देंगे। अब जैसे रेफ्रिजरेटर है वो तो चलता ही रहेगा, टीवी है, पंखे हैं, कूलर है, माइक्रोवेव है, वॉशिंग मशीन है, there are so many things कि जो बिजली के ऊपर ही चलती हैं। लेकिन दोस्तों आपको करना क्या होता है, आपके घर का जो कुल लोड है, जितनी भी चीज़ें लगी हुई हैं, आप उनका कुल मतलब वॉटेज इकट्ठा कीजिए, लिखिए कहीं पर, उसको कैलकुलेट कीजिए और जो भी आपका मतलब कैलकुलेशन बनेगा उसके हिसाब से आपको लोड सैंक्शन कराना है। अब ऐसा हो सकता है कि आपके घर में जितनी सारी चीज़ें हैं उन सभी का लोड मान लो 5000 वॉट बन गया, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप उनको इकट्ठा ही चलाते हैं, हर चीज़ को अलग-अलग चलाना चाहिए हमें लोड को डिवाइड करने के लिए। बहुत कम ऐसा चांस होता है किसी भी घर में जब सारे ही उपकरण चल रहे हों। अगर ऐसा आपके घर में है तो फिर आपको टोटल जो कैलकुलेशन आएगा उसके हिसाब से ही लोड सैंक्शन कराना होगा। बट लोड को मैनेज करने के लिए बहुत अच्छा तरीका ये होता है कि जब आप कोई हैवी लोड वाली उपकरण चलाएं, जैसे मान लो AC चला रहे हैं आप, तो उस समय कोई दूसरा ऐसा उपकरण आप ना चलाएं जो कि हैवी वॉटेज लेता है, जैसे वॉशिंग मशीन हो गया या कूलर हो गया, माइक्रोवेव हो गया, इस तरह की आयन हो गया जो कपड़े प्रेस करने के काम आती है आयन, या फिर हेयर ड्रायर हो गया हज़ार वॉट का वो भी होता है। तो इस तरह से हैवी जो अप्लाइंसेज हैं उनको आप बिल्कुल भी ना चलाएं जब आपका AC चल रहा हो। टू बी एच के का भी आपका फ्लैट है तो भी आप दो किलो वाट का भी लोड सैंक्शन करा लेंगे तो भी इनफ रहेगा। बस आपको मैनेज करना आना चाहिए कि आपको मीटर के ऊपर एक टाइम के ऊपर मतलब ज़्यादा लोड नहीं देना है। जब आपने माइक्रोवेव चलाना है तो मेक श्योर AC को उस टाइम बंद कर लीजिए, मिक्सी चलानी है तो भैया बंद कर लो, पानी की मोटर चलानी है तो बंद कर लो, क्योंकि ये सारी चीज़ें बहुत हैवी लोड डालती हैं मीटर के ऊपर। तो होप सो आपको आपका आंसर मिल गया होगा। अगर मैं एक लाइन में आपको आंसर दूं तो एक लाइन में आंसर ये है कि अगर आप डेढ़ टन का AC ले रहे हैं जिसका एवरेज लोड 1500 what का होता है, तो उसके हिसाब से फिर आपको 2 किलो वाट का मीटर लगवाना ज़रूरी है ताकि आपको पेनल्टी या फाइन ना लगे। होप सो इस वीडियो में काफ़ी लोगों को अपना जवाब मिल गया होगा। इसी तरह की और अच्छी अच्छी Videos देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर बहुत ही यूज़फुल Videos आते हैं जो आपकी नॉलेज बढ़ाते हैं। मैं मिलूंगा आपको किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you दोस्तों।